फुआ के पास बना के और खोलो चोली की डोरी जैसे खोलते हो। सर माना काहे का पावर स्टार घंटा?
हाँ तो मगहिया जवान अभी तक जवानी है कि बुढ़वा हो गया ये बताइए पहले। वो वो शुरू से जवानी है वो बुढ़वा कब होंगे?
अच्छा। हाँ।
अब मगैया बुढ़वा कहिए वो गरीबों की के घरों से निकला हुआ है एक कलाकार है।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
और गरीब के घर से अगर निकला हुआ है बेचारा तो हम लोगों को चाहिए कि उसको प्रोत्साहित करें उसको परेशान करना वो सब ठीक बात तो नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म
कोई बेचारा मेहनत कर रहा है अपना नाम बना रहा है। आज बिहार में पवन जी हो पवन सिंह जी हो खेसारी जी हो नीलकमल तिवारी।
हम्म। याद करिए वो दिन जिस दिन मगहिया जवान नामक कोई व्यक्ति खेसारी लाल यादव की बेटी और पत्नी के ऊपर अभद्र टिप्पणी किया था तो राजपूत समाज से मात्र एक राजन सिंह उतरे थे खेसारी लाल यादव के सपोर्ट में। आज वो दिन याद है जिस दिन ये राजन सिंह जी बोले थे जब सोशल मीडिया पे तो पूरा बिहार, यूपी, झारखंड में सोशल मीडिया हिल गया था। भैया आपने बातों को किसी भी तरीके से बोलते हैं तो एकदम हिला कर रख देते हैं।
देखिए जब भी बेटियों की बात होगी बिहार की बात होगी तो हम लोग बोलेंगे क्षत्रियों का काम होता है रक्षा करना।
हम्म हम्म।
और समझ रहे हैं हम लोग वो फर्जी वो कौन जवान है वो बुढ़वा हो गया कि जवानी है अभी तक?
मगहिया जवान।
हाँ तो मगैया जवान अभी तक जवानी है कि बुढ़वा हो गया ये बताइए पहले। वो वो शुरू से जवानी है वो बुढ़वा कब होंगे?
अच्छा। हाँ।
अब मगैया बुढ़वा कहिए समझ रहे हैं?
हम्म अच्छा।
तो जवान उमान छोड़िए अब उम्र हो गया है दांत वात इन लोगों का पीला हो नहीं रहा है कि हो गया अब राम जाने।
हम्म। मगनिया जवान कर सकते हैं।
है?
मगनिया जवान।
अब मगनिया हो नचनिया हो कुदनिया हो वो तो वही जाने। हम लोग इस सब में एक नहीं बात करते। लेकिन मैं मगहिया भाई से बोलना चाहता हूँ। देखिए ये बिहार हम सबका है भाई और हम सबको मिलकर इसको बनाना है।
हम्म। हम्म।
इस तरीके से कंट्रोवर्सी से तो नहीं चलेगा।
हम्म।
कंट्रोवर्सी से बिहार नहीं चलेगा।
हम्म।
बिहार चलेगा एक अच्छे रोड मैप से। आप बिहार में कुछ अच्छा करना चाहते हैं तो आइए हम सब लोग एक जगह बैठें। बिहार को कैसे विकसित किया जाए, बिहार को कैसे शिक्षित किया जाए, बिहार में कला संस्कृति कैसे आगे बढ़े और बिहार में कैसे अच्छी चीज़ें आगे बढ़े, इस पर हम लोग काम करें।
हम्म। हम्म। मेन पॉइंट पे भैया मेन पॉइंट पे आते हैं। खेसारी लाल यादव को आप काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पे सपोर्ट करते हुए नज़र आते हैं, क्या कारण है?
नहीं, खेसारी जी से मैं कभी मिला नहीं हूँ, मैं कभी नहीं मिला हूँ, स्पष्ट बता रहा हूँ।
हाँ। अच्छा। हाँ।
मेरे को इन सब चीज़ों में कोई इंटरेस्टेड भी नहीं है, खेसारी जी जो हों, क्योंकि मैंने आज तक उनको कभी कोई सोशल एक्टिविटीज़ में उतना नहीं देखा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक इंसानियत के तौर पर उनका मैं बात करता हूँ और हम लोग तो स्पष्ट है, हमारी बिहार का कलाकार है, अच्छे कलाकार हैं, अच्छे कलाकार हैं, लेकिन मैं उनको भी ये सलाह देना चाहता हूँ, ये बात सही है कि ये नच नाचने वाले और गाने वाले जो लोग उनको कहते हैं, वो गरीबों की के घरों से निकला हुआ है, एक कलाकार है, और गरीब के घर से अगर निकला हुआ है बेचारा, तो हम लोगों को चाहिए कि उसको प्रोत्साहित करें, उसको परेशान करना वो सब ठीक बात तो नहीं है।
हम्म। कैसे कलाकार हैं आपके नज़र से? हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म
कोई बेचारा मेहनत कर रहा है, अपना नाम बना रहा है। आज बिहार में पवन जी हो, पवन सिंह जी हो, खेसारी जी हो, और भी बहुत सारे भाई हैं जिनके वजह से बिहार का नाम कहीं ना कहीं आगे बढ़ रहा है, तो हम सबको उनका सम्मान करना चाहिए।
हम्म।
मैंने तो पिछली बार बोला था, सरकार में भी बोला मैंने कि भाई इन कलाकारों के लिए एक स्पेशल कुछ नियम बनाओ कि कल की डेट में बेचारे ये बूढ़े हो जाते हैं, फिर इनका कोई नाच गाना नहीं देखेगा तो इनका परिवार कैसे चलेगा।
हम्म हम्म हम्म
तो उसके लिए भी बहुत ज़रूरी है। आपने देखा कई कलाकार ऐसे होते हैं जो कि बूढ़े होने के बाद उनको कोई पूछता नहीं था।
हम्म
नीरज जी का जो कितना गाने में उनका वो था, उनको कोई नहीं पूछ रहा था।
हम्म।
तो हम लोग तो ये सब बात करते हैं सर।
भैया एक और सवाल है, हाल फिलहाल में खेसारी लाल यादव अपने माता और पिताश्री को मतलब गाड़ी से घुमाते हैं, गाड़ी तीन करोड़ का होता है।
मैं इसकी प्रशंसा करता हूं कि अगर इतने बड़े स्टार होने के बावजूद अगर वो अपने माता पिता का इतना सम्मान कर रहे हैं तो ये अच्छी बात है।
हम्म।
लेकिन ये गलत बात है कि आपको जिन लोगों ने तीन करोड़ की गाड़ी तक पहुंचा दिया, आज आप उन लोगों को भूल गए। ये यादव लोग जो कि इनको सबसे ज़्यादा पसंद करता है, सबसे ज़्यादा पसंद करता है, और ये लोग यादव लोगों से ही नहीं मिलते हैं।
हम्म।
यादव लोगों जाते हैं बेचारे मिलने तो कई कई घंटा खड़ा रहना पड़ता है। वो सब अच्छा चीज़ नहीं है। मेरे को किसी दिन मिलेंगे भैया तो मैं बोल भी दूंगा कि ये सब तो बात ठीक नहीं है।
हम्म।
दूसरा, मगहिया भाई के लिए भी मैं कहना चाहता हूँ, आप अच्छे इंसान हैं, लेकिन स्पष्ट है कि आपको भी ये समझना चाहिए, वाणी पर संयम रखिए, इस तरीके से किसी के प्रति गलत शब्द मत बोलिए, क्योंकि आप ये सब बोल बाल कर अपना छवि बेकार करते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
आप बिहार के युवा हैं, इससे बड़ी पहचान क्या चाहिए आपको?
हम्म।
बिहार जो अपने आप में जिसने इतना सब कुछ दिया इस देश को, सबसे ज़्यादा संस्कार का प्रदेश यही है, तो इसको बचाइए।
बिल्कुल।
संस्कृति बचाने की जिम्मेदारी हम सब की है और हम सब लोग मिलकर इस पर काम करें। आज आप लोग जो पत्रकार लोग हैं वो भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। आज पूरे प्रदेश के अंदर में गरीब से गरीब की आवाज़ को अगर कोई उठाता है तो वो आप लोग काम करते हैं। तो हर किसी का एक काम है, वो काम उसको अच्छे से करे, इसी से बिहार आगे बढ़ेगा।
एक अंतिम सवाल है, पवन सिंह के लिए क्या सोचते हैं, आरा से चुनाव लड़ने वाले हैं?
अब पवन सिंह के लिए तो मैं यही कहूँगा कि एगो बबुआ के खुश क के जइबे ना तो फिर आरा में दोबारा फिर अइबे ना।
हम्म। हाँ।
<laughs> तो आप आर के सिंह जी को खुश रखिए, नहीं तो वो आरा में ढुकने नहीं देंगे आपको।
अच्छा।
<laughs> अगर आर के सिंह जी को खुश नहीं रखे, वो भी ना बबुआन है, अब हम लोग भी तो ठाकुर ही हैं, तो बड़ा स्पष्ट है। अब थोड़ा थोड़ा गाना सुनते हैं तो अच्छा लगता है, लेकिन ये स्पष्ट संदेश है पवन सिंह जी के लिए कि भैया आप उनको खुश रखिए और सांसद बने आप भविष्य में, हम लोगों की शुभकामनाएं हैं। बिहार के आप कलाकार हैं, हम लोगों को आप पे बहुत गर्व है। लेकिन आप लोग भी ये जो लड़ाई झगड़ा करते रहते हैं आपस में, कभी यादव को दबाना और फिर कभी वहाँ से वो ठाकुर को दबाना, इससे नहीं, मिल के बिहार चलाइए।
आप लोगों के ऊपर ज़िम्मेदारी है। अब आप लोग तो पैसा वाला हो गए हैं तो सांसद हो रहे हैं, अब बेचारा गरीब गुरबा क्या करे।
हम्म हम्म। हम्म।
लेकिन गरीब गुरबा के भी तरफ देखिए, अच्छा है। बताइए, लालू जी जैसा आदमी जो कि आज की डेट में हम लोग तो मानते हैं कि सबसे ज़्यादा अगर किसी ने अच्छा काम किया तो मैं तो मानता हूँ लालू यादव जी को।
हम्म। हम्म।
मैंने तो एक बार बोला भी था कि अगर प्रधानमंत्री के लिए अगर कोई सबसे अच्छा हो सकता है तो वो लालू यादव जी हो सकते हैं, मैं ये मानता हूँ।
अच्छा। हम्म।
लेकिन स्पष्ट है कि उसी तरीके से आप लोग मिलजुल के काम कीजिए और ये राजनीतिक मतभेद हटाकर, मनभेद हटाकर बिहार कैसे आगे बढ़े, बिहार का युवा कैसे आगे बढ़े, बिहार के कलाकार कैसे आगे बढ़े, बिहार में शिक्षा कैसे अच्छी हो, बिहार में स्वास्थ्य सुविधा कैसे अच्छी हो, इस पर काम हो, इस पर हम लोग।
हम्म। चलिए चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।